नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनूप श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं यूपी न्यूज़। दोस्तों, अगर आप पेरेंट्स हैं, माँ बाप हैं, नई नई शादी हुई है या शादी को दो चार साल पाँच साल बीत चुके हैं और आपका बच्चा एक साल का है, वो बैठ नहीं रहा है, दो साल का हो गया चल नहीं रहा है, तीन साल का हो गया केवल माँ बाबा सिर्फ यही बोल रहा है, तो इसे हल्के में ना लें। ये एक प्रकार का न्यूरो डिसऑर्डर है जिसे डॉक्टरी भाषा में ऑटिज़्म कहते हैं। और ऑटिज़्म क्या है और इससे आप कैसे निपट सकते हैं, यानी अपने बच्चे को कैसे आप पहचान सकते हैं और इसका इलाज कैसे कर सकते हैं ताकि आपका बच्चा समय पर वो सारे काम कर सके जो उसकी उम्र के बच्चे करते हैं। इसे जानने के लिए हमारे साथ डॉक्टर राहुल भारत जी हैं जो इंग्लैंड लंदन से आए हैं। राहुल भारत जी, डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत स्वागत है यूपी न्यूज़ में।
Thank you.
सर, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि ये जो आप अभी बता रहे थे ऑटिज़्म, ये क्या है और बच्चों किस तरह के बच्चों में होता है, कब होता है और कैसे इसे?
देखिए, ऑटिज़्म एक पर्सनैलिटी है और कोई बीमारी या डिसेबिलिटी नहीं है।
परिवार में माहौल देना है, उसके हिसाब से उनको रास्ता सही बताया जाए तो वो वो ठीक हो सकता है।
और होता क्या है कि ऑटिज़्म में पहले साल तक कुछ पता नहीं चलता कि बच्चे को कोई समस्या है भी कि नहीं।
तो भारतीय बाल अकादमी जो बच्चों के डॉक्टरों की दूसरी सबसे बड़ी संस्था है, चालीस हज़ार बच्चों के डॉक्टर हैं तो इसकी उत्तर प्रदेश शाखा ने इस साल एक न्यूरोलॉजी सेंटर में ब्रांच भी इसके लिए खोली कि बच्चों के न्यूरो डेवलपमेंट पर विशेष रूप से ध्यान दिया जाए कि बहुत कॉमन है।
और पहले साल के बाद या तो बच्चों की स्पीच डिले हो सकती है या तो उनकी स्पीच आके चली जाती है। तो ये देखा जाता है कि बच्चे अपने अपने में रहते हैं और अगर उनका नाम बुलाओ तो भी वो उस पर रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं। तो शुरू से ही क्या हो रहा है कि बच्चे जो हैं अपने आसपास के लोगों से, इंसानों से उतना कनेक्ट नहीं करते और जब वो कनेक्ट नहीं करते तो उनका ब्रेन डेवलपमेंट जो है वो उस डायरेक्शन में नहीं होता जैसे और बच्चों का होता है।
जैसे मैं आपको बताऊँ सिर्फ़ एक परसेंट बच्चों को हार्ट डिज़ीज़ होती है, लेकिन बच्चों के हार्ट के डॉक्टर आपको बहुत सारे मिलेंगे। बीस परसेंट बच्चों को कहते हैं बिहेवियर डिसऑर्डर, तीन से पाँच परसेंट बच्चों को डेवलपमेंट के डिसऑर्डर्स होते हैं और बच्चों के न्यूरोलॉजी के डॉक्टर पूरे प्रदेश में एक या दो भी मिलते हैं।
तो जैसे एक बच्चा पैदा होता है तो उसका ब्रेन बन रहा होता है। उसका ब्रेन बनेगा तब वो बैठेगा, उसका ब्रेन बनेगा तब वो चलेगा, उसका ब्रेन बनेगा तो वो सुनेगा और समझेगा और बोलेगा।
यानी कि हम सब बच्चों के डॉक्टरों को बच्चों का डेवलपमेंटल स्पेशलिस्ट भी बनना पड़ेगा।
तो बोलना जो है वो सुनने, समझने और बोलने में आता है। अगर वो सुन ही नहीं रहा है बचपन से तो बोलेगा या नहीं बोलेगा वो मैटर नहीं करता।
और बच्चों के जो केंद्र हैं जहाँ पे इनका इलाज होता है, बच्चे उसके लिए जाते थे पहले लखनऊ से बाहर, दिल्ली में, बॉम्बे में, कई जगह जाते थे।
तो पेरेंट्स ये समझते नहीं हैं और इस बात से पैनिक करके अक्सर यहाँ वहाँ थेरेपीज़ और ये सब करने लगते हैं और इससे बच्चा और भी ख़राब हो जाता है।
और कई जगह जो नए तरीके के इलाज हैं जिनकी कोई वैल्यू नहीं है, पैसा खर्च होता है, स्टेम सेल वगैरह कराने के लिए, तो उनको उनके घर के पास इलाज मिले।
बहुत ही बेसिक सी बात है कि बच्चे का जो ब्रेन का डेवलपमेंट है काफ़ी एरियाज़ में छः महीने नौ महीने पे है, क्योंकि बच्चा जैसे छः महीने का है तो हर इस किसी को देख रहा है, मुस्कुरा रहा है, बात सुन रहा है, बात कर रहा है।
तो हमने कल जो है दो वहाँ पे नए और सेंटर लॉन्च किए हैं और एक सेंटर गया पहले से है।
बट यहाँ बच्चा दो तीन साल का हो गया तो भी ऐसा नहीं कर रहा। तो उसके साथ हमें ये करना है कि उसका ब्रेन डेवलपमेंट वैसे डेवलप हो जैसे एक छः महीने के बच्चे का होता है।
तो प्रदेश के लगभग हर बच्चे के पास ये सेंटर खुल जाएँ जहाँ पे उनको सही दिशा में इलाज वगैरह भी मिल सके।
तो हमें उसके साथ वो गेम्स, वो एक्टिविटीज़, वो प्ले करनी है कि ब्रेन डेवलपमेंट सही डायरेक्शन में हो जाए।
ये हम लोगों का लक्ष्य है, बच्चों के इधर उधर बाहर ना भटकना।
मतलब आपके कहने का है कि अगर बच्चा नॉर्मल एक्टिविटीज़ नहीं कर रहा है, कुछ आपको लग रहा है कि कुछ उसकी हरकतें अलग टाइप की हैं या सामान्य नहीं है, तो आप उस स्थिति में तुरंत जो है वो डॉक्टर को संकल्प कंसल्ट करें।
हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको लग रहा है कि बच्चे का डेवलपमेंट सही डायरेक्शन में नहीं जा रहा है और कोई आपको बोले भी कि नहीं बाद में सब ठीक हो जाएगा, तो रीअश्योर्ड मत होइए और उसके लिए स्पेशलिस्ट डॉक्टर को दिखाइए। तो दो चीज़ें मैं बोलना चाहता हूँ कि अगर बच्चा पैदा हुआ है, उसने सही से सांस नहीं ली है, वो रोया नहीं है, उसके ब्रेन में इंजरी है, तो उसको एक साल के होने तक वेट नहीं करिए, क्योंकि वो एक साल में बच्चे का ब्रेन बन जाएगा। और जो बचा हुआ ब्रेन था जहाँ डैमेज नहीं है उसको उसको बेहतर किया जा सकता है ताकि बच्चे का क्वालिटी ऑफ लाइफ बाद में बेहतर हो। तो हमने ये देखा है कि जो अर्ली इंटरवेंशन है, अगर वो किया जाए तो सात times seven times more effective है देन बाद में करने के। और ये बहुत ज़रूरी है कि अगर थोड़ा सा भी संदिग्ध हो तो सब कुछ ब्रेन डेवलपमेंट पे है कि बच्चे का ब्रेन ही डेवलप नहीं हुआ तो बाद में आप स्कूल में डाल दोगे, पढ़े कहाँ से? तो अगर ब्रेन डेवलपमेंट एक साल या दो साल का है तो बच्चा स्कूल में जाके स्टेबल नहीं हो पाएगा। तो फोकस सिर्फ ये होना चाहिए कि बच्चे में समस्या है कि नहीं, अगर है तो उसका कारण क्या है, और अगर वो कारण है तो सही इलाज क्या है, और सही इलाज के लिए ब्रेन डेवलपमेंट के लिए दवाइयों से ज़्यादा बच्चों से इंटरेक्शन और प्ले करना चाहिए।
तो कुछ है ही नहीं। ठीक है? होता क्या है कि बिहेवियर बच्चों की कम्युनिकेशन होती है। अब जैसे मैं आपसे बोलूँ कि ऐसे नहीं बैठना, हाथ को नीचे रखिए, हाथ।
और एक बार वो होता है, बच्चे खुश होते हैं, इंजॉय करते हैं, डेवलपमेंट आराम से होता चला जाता है। उसी में बच्चे से ज़बरदस्ती करना, बार बार बोलना, रोकना, टोकना, फिर बच्चे और भी गुस्सा, फ्रस्ट्रेटेड, एंक्शियस हो जाते हैं। फिर पेरेंट्स बिहेवियर थेरेपी कराते हैं या साइकेट्रिक थेरेपी कराते हैं और बच्चों का आउटकम पूरा ख़राब हो जाता है।
सर, इसी सब्जेक्ट पे एक फिल्म बनी थी आमिर खान की तारे ज़मीन पर, संभवतः आप उसी की तरफ इशारा कर रहे हैं। तो क्या ये इलाज जो है जितनी जल्दी हो सके अच्छा है, या ब्रेन का डेवलपमेंट जो है सात आठ साल के बाद बंद हो जाता है?
देखिए, जैसे सात आठ साल का बच्चा है या मैं ही हूँ, अगर मुझे अगर मुझे गाड़ी चलाना सीखना है तो मैं गाड़ी चलाऊँगा कई बार तो मैं सीख जाऊँगा। अगर मुझे कोई नई स्किल सीखनी है तो मैं सीख जाऊँगा। मगर मेरा ब्रेन डेवलपमेंट यहाँ तक हो चुका है कि कुछ भी नया मैं सीख सकता हूँ। अब वही दो साल का बच्चा आप उसको गाड़ी चलाना सिखाएंगे तो वो नहीं सीख पाएगा, उसका ब्रेन का आर्किटेक्चर बना ही नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि दो तरह की समस्याएं हैं, एक बच्चे को तब हो रही हैं जो ब्रेन डेवलपमेंट नहीं हुआ है, और एक तब हो रही है जब ब्रेन डेवलपमेंट होने के बाद उसका मैनिफेस्टेशन है। दोनों ही तरीके में जो जो तरीका है इलाज का वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, बट दोनों ही तरीक़ों में इंसानों में, ह्यूमंस में बच्चा कैसे फील करता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मान लीजिए तारे ज़मीन पर डिसलेक्सिया में दिखाया था कि बच्चा अवॉइड कर रहा था, झूठ बोल रहा था, स्कूल से भाग जा रहा था। तो वो एक ऐसी पर्सनैलिटी है जिसमें बच्चा जो है वो नहीं पढ़ पा रहा है, तो ये नहीं कह रहा कि मैं नहीं पढ़ पा रहा है, वो कह रहा है मैं नहीं पढ़ूंगा, वो अवॉइड कर रहा है। तो ज़्यादा बड़ी समस्या नहीं कि वो नहीं पढ़ पा रहा, ज़्यादा बड़ी समस्या है कि पढ़ना नहीं चाह रहा क्योंकि उसे लग रहा है कि मैं नहीं कर पाऊँगा। तो उस समस्या को इलाज करना ही बच्चे को बाद में समस्या ना हो, ये ये बहुत ज़रूरी है। और autism तो एक ऐसी समस्या है, ब्रेन बना ही नहीं है, सही से ब्रेन बना तो अलग डायरेक्शन में बन गया है, और ये लोग समझते नहीं हैं कि उसमें करना क्या है, और इससे बच्चे की समस्या बहुत बढ़ जाती है।
ऐसे ऐसे पेरेंट्स, भगवान न करे किसी का बच्चे के साथ ऐसी प्रॉब्लम हो, लेकिन अगर अगर किसी पेरेंट्स के बच्चे ऐसी तरह से प्रॉब्लम है तो उनके लिए आप लोगों के पास, आप, खासकर आपकी बात मैं करूँगा, आप लंदन से यहाँ भारत आए हैं, तो भारत में इसके इलाज की क्या इंतज़ाम है और आप किस तरह से मदद कर रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले हम मदद कर रहे हैं कि वो चीज़ है कि नहीं। तो हमने बिल्कुल जो लेटेस्ट 2022 में गाइडेंस बनी है, जिसको I C D eleven criterias बोलते हैं, कि आज के समय में किस तरीके से डायग्नोसिस होना है, वो हमने हमारे डॉक्टर्स को सिखाना शुरू कर दिया है। उसके लिए ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी बनाया है और उसके लिए हम वर्कशॉप्स भी कर रहे हैं, शहर शहर में जाके बता रहे हैं कि बच्चों को लेटेस्ट क्राइटेरिया से डायग्नोस करो। डायग्नोसिस जी, हमारा एक ऐप है जो लंदन से ही हम उसको सर्टिफाई किया हुआ है, और जो भी डॉक्टर वो कोर्स करता है उसको हम लोग वहाँ से सर्टिफिकेट भी देते हैं कि आपने वो कोर्स कर लिया है।
आपने ये ऐप भी बनाया,
तो हमने ऐप द्वारा सारे डॉक्टर्स के बीच में वो जानकारी पहुँचाई है।
क्या नाम है ऐप?
उसका नाम है अर्ली ईयर सोल्यूशन, जो कि लंदन से हम लोग उसको बनाया हुआ है और उसमें बहुत सारे डॉक्टर्स में यूपी ने वो ट्रेनिंग करी और बहुत उनको फ़ायदा मिला है। तो डॉक्टर्स डायग्नोसिस करें वो पहली चीज़ है, और दूसरी चीज़ है कि पेशेंट जो पेरेंट्स हैं वो समझे कि उस डायग्नोसिस का मतलब क्या है। तो उसके लिए हमने वो जानकारी हिंदी में बनाई है। तो हमने क्या किया है कि एक ऐसा ऐप बनाया है जो कोई भी फ्री में डाउनलोड कर सकता है प्ले स्टोर से, और वहाँ पे जाके वो देख सकता है कि किस बीमारी, किस समस्या में, जैसे डिसलेक्सिया में बच्चे की समस्या क्या है, बच्चा क्यों अवॉइड कर रहा है।
ऐप का नाम क्या है?
उसका नाम है Genius Lane parents app.
Spelling?
Genius Lane, G E N I U S Lane, L A N E, Genius Lane parent support app. कोई भी उसको डाउनलोड कर सकता है और बच्चे को अगर मिर्गी के दौरे आते हैं, चाहे बच्चे को ब्रेन इंजरी हुई है, चाहे बच्चे के जन्म के समय ग्लोबल डेवलपमेंट डिले है, या बच्चे को पढ़ाई की समस्या है या डिसलेक्सिया है, हर एक चीज़ की सही जानकारी वहाँ पे दी गई है, जो लेटेस्ट जानकारियाँ हैं। और उससे हमने बहुत सारे पेरेंट्स को हेल्प की है। और जो भी उस जानकारी को सुनता है वो रिलैक्स हो जाता है, वो समझ जाता है कि समस्या उतनी बड़ी नहीं जितना वो समझ रहे हैं। पैनिक नहीं करना है और बच्चे के साथ अच्छा व्यवहार रखना है, प्यार रखना है, सद्भावना रखनी है, और उसके साथ दुर्व्यवहार करने से बच्चा और भी पीछे हो जाएगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब आपका। तो ये थे डॉक्टर राहुल भारत, जिनका कहना है कि <clears throat> ऑटिज़्म एक प्रकार का पर्सनैलिटी है, बच्चा है। तो आपका बच्चा अगर ऑटिज़्म से पीड़ित है या आपको लगता है कि उसका व्यवहार थोड़ा सा सामान्य नहीं है, तो आप तुरंत जो है वो या तो आप डॉक्टर साहब ने जो ऐप बताया जीनियस लेन ऐप है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं, इसको इस, इस, इसको जो है इस पे जाके आप मदद ले सकते हैं, या अपने आसपास के किसी जो चाइल्ड न्यूरोलॉजी का डॉक्टर है उसे आप दिखा सकते हैं। तो आप जल्दी से जल्दी अपने बच्चे को बिल्कुल सामान्य अवस्था में ला सकते हैं। कैमरामैन अमन वर्मा के साथ अनूप श्रीवास्तव, लखनऊ।